देश भर में एक राजा और एक रानी की तलाक की कहानी खूब सुर्खियां बटोर रही है। दरअसल यूपी के सियासत का एक बड़ा चेहरा इन दिनों सुर्खियों में है। नाम है रघुराज प्रताप सिंह उर्फ Raja Bhaiya. बाहुबली छवि वाले Raja Bhaiya kunda विधानसभा सीट से कई बार विधायक रहे हैं। आज की तारीख में भी वो विधायक है। राजनीति में अच्छा खासा रसूख रखते हैं, लेकिन हाल के दिनों में वो अपनी राजनीति नहीं बल्कि पारिवारिक विवादों के चलते चर्चा में है और यह विवाद जुड़ा है उनकी पत्नी bhanvi singh से। जी हां, bhanvi singh ने बीते दिनों Raja Bhaiya पर एक के बाद एक कई गंभीर आरोप लगाए, जिसने उनकी जिंदगी में भूचाल ला दिया है। चर्चा जोरों पर है, आखिर कौन है वो जिनकी वजह से राजा और रानी में विवाद हो गया है। आखिर क्यों आरोप लगने के बाद bhanvi singh ने तलाक लेने से इनकार कर दिया। आइए जानते हैं पूरा मामला क्या है। बता दें कि Raja Bhaiya और उनकी पत्नी bhanvi singh का तलाक का केस अभी कोर्ट में चल रहा है। हाल ही में भानवी ने तलाक मामले में दिल्ली के साकेत कोर्ट में हल्फनामा दाखिल किया। इसमें उन्होंने पति यानी Raja Bhaiya पर शारीरिक और मानसिक शोषण करने के साथ-साथ एक महिला पत्रकार से अफेयर का आरोप भी लगाया है। एक मीडिया इंटरव्यू में बातचीत करते वक्त bhanvi singh ने कहा कि पति ने एक महिला पत्रकार से अफेयर की वजह से उन्हें घर से निकाल दिया। इतना ही नहीं, वापस ससुराल भी नहीं लौटने दिया। हालांकि बाद में भानवी ने यह भी कहा कि वो मेरे पति हैं और मेरे बच्चों के पिता हैं, मैं तलाक नहीं देना चाहती, मैं कभी तलाक नहीं दूंगी, अपने बच्चों की सुरक्षा के लिए हर संभव प्रयास करूंगी। बाहुबली Raja Bhaiya और उनकी पत्नी का तलाक का केस कोर्ट में चल रहा है। भानवी ने आगे कहा कि मैंने नहीं बल्कि उन्होंने यानी Raja Bhaiya ने तलाक का मामला दायर किया है। मैं क्यों अपना घर छोड़ूं, वहां कोई और आकर रहने लगे, इसलिए मैं तलाक क्यों दूं, तलाक नहीं दूंगी। बता दें कि Raja Bhaiya से तलाक के इस मामले में अगली सुनवाई 17 अक्टूबर को होगी। फिलहाल भानवी द्वारा तलाक न देने को लेकर कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। कोई इसे रिश्ता बचाने की आखिरी कवायद बता रहा है तो कोई विवाद सुलझाने की कोशिश, लेकिन सच तो bhanvi singh ही बता सकती है। गौरतलब है कि पत्नी भानवी ने Raja Bhaiya पर गंभीर आरोप लगाए। भानवी ने दावा किया है कि उन्हें टॉर्चर किया गया, वो विरोध करती हैं तो Raja Bhaiya हिंसा पर उतारू हो जाते हैं। 23 अप्रैल 2015 को इस कदर मारपीट की कि अस्पताल में भर्ती होना पड़ा था। भानवी का यह भी दावा है कि Raja Bhaiya के कई महिलाओं के साथ अवैध संबंध है। विरोध करने पर एक बार उन्होंने फायरिंग कर मारने की कोशिश की थी। वो यानी Raja Bhaiya बच्चों की भी उपेक्षा कर रहे हैं, नतीजतन बच्चों का पूरा खर्च वही उठा रहे हैं। वही Raja Bhaiya का दावा है कि भानवी उनकी पत्नी संपत्ति हड़पना चाहती है। उनकी अर्जी पर कोर्ट ने नोटिस भेजकर भानवी का जवाब मांगा है। तो एक लंबे समय से दोनों साथ रह रही थी। उन्नीस में राजा और भानवी की शादी हुई थी। दो लड़के दो लड़की हैं और पत्नी भानवी चाहती हैं कि वो तलाक ना दे बल्कि किसी प्रकार से गुजर बसर करेंगी, लेकिन उस घर को नहीं छोड़ेंगी। पत्नी ने एक के बाद कई आरोप, गंभीर आरोप अपने पति यानी Raja Bhaiya पर लगाए हैं। यूपी के सियासत में Raja Bhaiya का एक बड़ा कद है, बाहुबली की छवि है। Kunda में कहा जाता है कि Raja Bhaiya के खिलाफ एक पत्ता भी नहीं हिल सकता है, कोई परिंदा पैर नहीं मार सकता है, लेकिन वह उनकी पत्नी ने उन पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। हालांकि मामला अब कोर्ट में है, काफ़ी हाई प्रोफाइल हो चुका है, हर तरफ चर्चा हो रही है। लोग जानना चाहते हैं कि आखिर सच कौन और झूठ कौन। इसका जवाब आने वाले दिनों में कोर्ट देगी। आपको क्या लगता है? आप भी अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।